Hello dear friends, I hope आप सब अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, एग्जाम का सबको प्रेशर होगा, थोड़ा सा सीरियस हो चुके होंगे आप लोग और तैयारी हो रही है सब लोगों की, I am sure about it. दोस्तों, मुझे काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट्स, कमेंट्स करते हैं बच्चे की, सर ये टाइप थोड़ा बाकी है, हमें क्लियर क्लेरिफाई कर दीजिए। तो उसमें से एक टॉपिक है Modal Auxiliary का, जो बच्चे डिमांड कर रहे थे काफ़ी, और I am thankful to all of you for making such a wonderful comments. हम लोग वो कमेंट्स पढ़ते हैं तो we always feel रिजुइनेटेड कि हाँ, मतलब बच्चे खुश है और वो कुछ और डिमांड कर रहे हैं अच्छे से। तो फ्रेंड्स, ये जो आज का लेक्चर है वह हमारा होगा Modal Auxiliary के ऊपर। Before I start lecture let me tell you कि Modal Auxiliary जो है ये बोर्ड का फेवरेट टॉपिक है। बोर्ड इस पर क्वेश्चंस पूछता ही है और इसमें बच्चों को मार्क्स मिलते ही है अगर उनको थोड़ा सा पता होगा कि कैसे करना है करके, ठीक है। मतलब easiest of the easiest step अगर कहोगे तो ये उसमें मैं काउंट करूँगा, काफ़ी ईजी होता है ये Modal Auxiliary. उसका मतलब आपको बताता हूँ मैं कि जैसे कि मनीष पढ़ाई कर रहा है, ठीक है, तो मनीष को पढ़ाई करना चाहिए, तो मनीष को पढ़ाई करना चाहिए तो यहाँ पर आप आ, कैसे बोलेंगे इसको, मनीष शुड स्टडी, राइट। तो लेकिन मनीष को पढ़ाई करना ही चाहिए, तो देखो थोड़ा सा इसका मूड चेंज हो गया। पहले वाले में कंपल्शन नहीं था, अभी कंपल्शन आ गया है। पहले में क्या था, मनीष को पढ़ाई करना चाहिए यार, और अभी क्या हो रहा है, मनीष को पढ़ाई करना ही चाहिए, कुछ बनना है उसे, तो पास होना है अच्छे मार्क्स से, तो तो उसका थोड़ा सा मूड चेंज हो गया, थोड़ा सा सीन चेंज हो गया। तो ऑटोमेटिकली मालूम है क्या करेंगे आप यहाँ पर, तो पहले था मनीष शुड स्टडी ना, आप अभी बोलेंगे मनीष मस्ट स्टडी, ठीक है। तो इस तरह से सेंटेंस का मीनिंग मूड चेंज करने वाले जो वर्ड्स होते हैं वो होते हैं Modal Auxiliaries. Modal Auxiliary को सिंपल रखेंगे हम लोग, ज़्यादा ग्रामेटिकली उसको हम लोग टेक्निकल जॉर्गन में जाएंगे नहीं उसके। तो Modal Auxiliaries जो है ये एक्चुअली ऑक्सिलरीज फैमिली है, और ऑक्सिलरीज फैमिली में एक नहीं दो नहीं 24 घर के चिराग है, ठीक है। मतलब ऑक्सिलरीज फैमिली में 24 ऑक्सिलरीज है, तो चौबीस ट्वेंटी फोर ऑक्सिलरीज में से 11 जो है ना वो है प्राइमरी ऑक्सिलरीज, और 13 जो है जो हम लोग को एग्जाम में अभी आने वाले हैं वो है Modal Auxiliaries, ठीक है। तो I repeat once again, family का नाम क्या है, ऑक्सिलरीज, और ऑक्सिलरीज जो है ये टोटल कितने होते हैं, 24, ठीक है। तो उसमें से 11 होते हैं प्राइमरी ऑक्सिलरीज, और बाकी के जो आप लोगों को एग्जाम में आने वाले हैं क्वेश्चंस इसके ऊपर वो होते हैं 13, that is modal auxiliaries. Okay, so modal auxiliaries का मीनिंग क्या है, an auxiliary is a helping verb used to make a form of another verb, ठीक है। The auxiliary जैसे कि will, would, can, could, shall, should, may, might, must, ought, need, ये सारे जो है यूज्ड Ought, need, used and dare are called modal auxiliaries या तो फिर सिर्फ मॉडल्स। ठीक है, वापस से कहूंगा मैं मॉडल्स या तो फिर MODAL AUXILIARY किसी कौन से है? Will, would, can, could, shall, should, may, might, must, ought, need, used and dare. Total इतने जो है ना, ये सब क्या है? ये सब है MODAL AUXILIARIES. ठीक है, they express attitude, mood, context such as necessity, permission, possibility etcetera. ये जो वर्ड्स है ये एक्सप्रेस करते हैं उस सेंटेंस का, उस सिचुएशन का मूड क्या है, उसका मीनिंग क्या है। ठीक है दोस्तों, तो हम देखेंगे यहाँ पर प्राइमरी वाले जो है इलेवन है, वो एक बी फैमिली, छोटा सा बी वाले फैमिली, डू वाली फैमिली, have वाली फैमिली। बी में से कौन कौन से आते हैं? Am, is, are, was, were. तो इतना सब लंबा चौड़ा नहीं बोलते, सिर्फ बी बोल देने का, समझ जाओ। किसी ने कहा ना टू बी के फॉर्म्स कौन कौन से हैं, तो बी के कौन कौन से हैं? Am, is, are, was, were. Do के कौन से हैं? Do, does, did. Have के कौन से हैं? Have, has, had. ठीक है, ये जो है प्राइमरी ऑक्सिलरीज है, इस पर आप लोग क्वेश्चन नहीं पूछेंगे वो लोग। क्वेश्चन जो है आप लोग को बोर्ड में ये वाले पूछेंगे, यहां से क्वेश्चंस आएंगे आप लोगों को। ये जो ऑक्सिलरीज है थर्टीन, इन सब के अपने अपने मीनिंग्स हैं। Will, would, shall, should, can, could, may, might, must, ought to, used to, need to, dare to, इन सब के अपने अपने मीनिंग्स है दोस्तों। ठीक है, तो जैसे कि अभी क्या क्या मीनिंग्स है तो देखो, हाँ, विल का मीनिंग मालूम है क्या होता है? आपको तो बताऊंगा आगे डिटेल में अच्छे से, बट थोड़ा सा आइडिया ले लो। विल मतलब कोई भी काम पक्का होगा, सर्टनली होगा। जैसे कि I will win, मैं जीतूंगा। My father will come tomorrow, मेरे पापा कल आएंगे, कंफर्म पता है ना आपको, सर्टनली पता है ना, तो फिर ये क्या बताता है? सर्टनटी, विल. ठीक है, वुड जो है वो पास्ट हैबिट होती है ना, जैसे कि Karan would wake up at six o'clock, Karan छः बजे उठा करता था। I would study for three hours, मैं तीन घंटे पढ़ाई किया करता था। कोई भी काम पहले हुआ करता था, पास्ट में हुआ करता था, दैट इज वुड, मतलब पास्ट हैबिट है ना। She would lie, वो झूठ बोला करती थी। My grandfather would have plenty lot of tea, मेरे पापा दादाजी थे वो बहुत चाय पीते थे। ठीक है, तो फिर ये जो है ये वुड का मीनिंग है, मतलब क्या कि कंटिन्यूस कोई बात पहले हुआ करती थी, पास्ट में हैबिट थी। शाल का मीनिंग भी क्या है? सर्टनटी, लेकिन वो आई के लिए यूज होता है। इसका मीनिंग भी सर्टनटी है, इसका मीनिंग भी सर्टनटी है, फर्क यही है कि आई और वी के लिए यूज होता है शाल। ठीक है, फिर बाद में शुड मतलब क्या मालूम है, आप किसी को तो ना एडवाइस देते हो, अरे यार अर्जुन, ए भाई Arjun, you should join army, तुम्हें आर्मी ज्वाइन करना चाहिए। I think Manisha you should take science, तुम्हें साइंस लेना चाहिए। तो तुम उसे एडवाइस दे रहे हो ना शुड बोलकर, तो शुड क्या रिप्रेजेंट करता है? एडवाइस। अभी कैन क्या बताता है मालूम है? एबिलिटी। कैन क्या बताता है? एबिलिटी। ये सब आगे दिया है, नीचे डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। तो कैन क्या बताता है? एबिलिटी। बोलते ना I can finish my work by five o'clock, मैं पाँच बजे तक ये काम खत्म कर सकता हूँ मेरा। तो मेरे में एक काबिलियत है, एबिलिटी है, है ना। जैसे कि you can win the race, तुम रेस जीत सकते हो। She can cross this line, वो लाइन पार कर सकती है, ठीक है। I can lift this box, मैं ये बॉक्स उठा सकता हूँ, मेरे में एबिलिटी है उठाने की। तो कैन का मीनिंग क्या है? एबिलिटी। कुड का मीनिंग मालूम है क्या है? कुड का एक मीनिंग होता है पास्ट एबिलिटी, और एक मीनिंग मालूम है क्या होता है? पॉसिबिलिटी। बहुत कम लोगों को पता होता है इसका मीनिंग कुड का। कुड का मीनिंग होता है पॉसिबिलिटी भी, शायद, संभावना, कदाचित, ठीक है। जैसे कि बोलते ना, Rahul could come at any moment, Rahul could come at any moment, Rahul किसी भी समय आ सकता है। It could rain today, आज शायद बारिश हो सकती है। तो शायद कुछ ऐसा हो सकता है, तो उससे मैं could use कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। वैसे मे, मे के तो मीनिंग भाई दो दो है, मे के मीनिंग दो है, मे का मीनिंग एक नहीं है। कुछ ऑक्सिलरी ऐसे हैं जिनका मीनिंग दो दो है, ठीक है। मे का एक मीनिंग होता है परमिशन, एक मीनिंग होता है उसका पॉसिबिलिटी भी। इट मे रेन टुडे, आज शायद बारिश हो सकती है। वी मे गेट लेट, शायद हमें देरी हो सकती है। तो यहाँ पे मे का मीनिंग क्या है? शायद, पॉसिबिलिटी। अब अगला एग्जाम्पल देखो, may I come in sir, may I go sir, may I take your pen please. तो फिर इस तरह से क्वेश्चन सेंटेंस जो है ना, इसमें मे का मीनिंग में क्या आ रहा है? परमिशन आ रहा है, मतलब मे के मीनिंग दो है, ठीक है। माइट का मीनिंग मालूम है क्या है? वो पॉसिबिलिटी है, जैसे कि we might get late, it might rain, possibility, chances जो होता है ना, तब उससे में क्या होता है, उसको हम लोग माइट यूज करते हैं। दोनों में थोड़ा डिफरेंस है, बताऊंगा आपको बाद में डिटेल में। मस्ट मतलब मालूम है क्या? कंपलसरी। बोलते हैं ना, Rahul you must come on my birthday, Sheetal you must attend the meeting. कोई काम कंपलसरी करना होता है ना, तो उस समय आप लोगों को वहां पर मस्ट यूज करना, जैसे कि ऑब्लिगेशन होता है आपके ऊपर, बंधन होता है कि वो करना ही होगा, तब मस्ट यूज करो, ठीक है। ऑट टू का मीनिंग मालूम है क्या है? शुड. काफी सारे लोग है ना शुड के बदले ऑट टू भी बोल देते हैं, लगभग सेम ही मीनिंग है, थोड़ा डिफरेंस हो सकता है। ऑट टू मतलब क्या? एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी, एथिकल ड्यूटी, मतलब जैसे ना आपके मॉरल ड्यूटी होता है ना, अरे हमें हमारे बड़ों का आदर करना चाहिए, बच्चों ने अपने माँ बाप को बुढ़ापे में संभालना चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए कैसे पोलाइटली बात करना है। तो ये जो चीज़ें हैं ना यहाँ पर, ये सब मॉरल ड्यूटी है आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करेंगे? ऑट टू। यूज टू मतलब वही, कोई काम पहले किया करता था, सुबह छः बजे उठता था, पढ़ाई किया करता था, तो उस समय हम लोग यूज ईडी लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि I use to wake up at six o'clock, We used to study for four hours, हम लोग चार घंटा पढ़ाई किया करते थे। मैं छः बजे उठता था। His grandfather used to sell vegetables, उसके दादाजी सब्जियां बेचा करते थे। तो उसमें यूज टू लगाएंगे। नीड टू मतलब क्या? ज़रूरत होना। डेयर टू मतलब क्या? किसी की हिम्मत होना, बोलते ना how dare you touch my mobile phone, वैसा, ठीक है। तो ये सब जो है यहाँ पे देखो लिखा है मैंने मीनिंग में। Okay, modals less definite to more definite. देखो यहाँ से जो है ये जितना लेस डेफिनेट है वो यहाँ से शुरू हो रहा है, फिर वो मोर मोर होते जाएगा। देखो आगे तो उसका मीनिंग क्या है। कैन और कुड का मीनिंग क्या है भाई? एबिलिटी। ओके, शुड का मीनिंग क्या है? एडवाइस और ऑब्लिगेशन भी लोग कह सकते हो उसको, ठीक है। एक्चुअली एडवाइस इसको ज़्यादा फॉलो करो, यहाँ पर एस आएगा, यहाँ पर सी आएगा यहाँ पर। Then शाल विल जो है उसका क्या है? फ्यूचर का आपका कंफर्म है, पता है आपको, सर्टेनिटी पता है। वुड का मीनिंग क्या है? पास्ट हैबिट। ओके, रिक्वेस्ट भी होता है। वुड का मीनिंग क्या हो सकता है? रिक्वेस्ट भी आप बोल सकते हो, जैसे ना, would you open the door please, would you lend me five hundred rupees, है ना। तो वुड का मीनिंग वो भी होता है क्या, पोलाइट रिक्वेस्ट भी हो सकता है उसका, ठीक है। अब ये देखो मे और माइट का क्या है, परमिशन भी है और पॉसिबिलिटी भी है। परमिशन वाला कैसे, may I go sir, may I come in sir, ऐसा। और possibility, it may rain today, Rahul may come late, possibility है। माइट का भी क्या है, पॉसिबिलिटी देखो होगा, we might lose the match, हम शायद ही मैच हारेंगे। अब देखो मे और माइट में डिफरेंस मालूम है क्या है? बच्चे काफी पूछते हैं मुझे कि सर डिफरेंस क्या है। मे और माइट में बहुत थोड़ा डिफरेंस है, बहुत छोटा फर्क है, छोटा छोटा एकदम छोटा फर्क है। मालूम है क्या? जैसे कि Shreya may win the match, Shreya शायद मैच जीतेगी। Shreya might win the match, Shreya शायद ही मैच जीतेगी। पहले क्या कहा मैंने? श्रेया शायद मैच जीतेगी, मैं। श्रेया माइट के टाइम पे क्या बोला मैंने? श्रेया शायद ही मैच जीतेगी, है ना। तो फिर इस तरह से आप लोगों को मे और माइट में डिफरेंस है, ठीक है। मे मतलब शायद, माइट मतलब शायद ही, ओके। वैसे मस्ट और हैव टू का मतलब क्या है? कंपल्शन है वो, ठीक है। अब ये देखो क्या है, यूज टू मतलब क्या है? पास्ट हैबिट, कोई काम किया करता था। ऑट टू मतलब ऑब्लिगेशन, एथिकल ऑब्लिगेशन ना, आपको मॉरल ऑब्लिगेशन होता है ना वो। नीड, नेसेसिटी और डेयर का क्या है? करेज, ओके। अब ये देखो कैन कुड, कैन क्या एक्सप्रेस करता है? दो चीजें एक्सप्रेस करता है वो, एबिलिटी भी और परमिशन भी, ओके। अब यहां से हमारा ये सब जो है ये आप लोगों को ध्यान देना है, सीरियसली ध्यान देना है यहाँ पर, ठीक है। ये सब इंट्रो था ऊपर हल्का फुल्का, अब ये शुरू। कैन कुड, कैन क्या बताता है भाई?
एबिलिटी, कोई काम कर सकता है कि करने की क्षमता, और परमिशन मतलब क्या है कि मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, ये सब क्वेश्चन होते हैं ना वो। Example, Priya can speak English. यहां पर क्या एक्सप्रेस हो रहा है कि प्रिया English बोल सकती है। यहाँ पे कैन क्या बता रहा है? एबिलिटी। ठीक है। Can we go to play, क्या हम खेलने के लिए जा सकते हैं? अब यहाँ पे क्या मांग रहे हो आप? परमिशन मांग रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पर कैन का क्या मीनिंग है? परमिशन। एक ही वर्ड लेकिन दो दो मीनिंग अलग अलग सेंटेंस के हिसाब से। अब ये देखो, कैन का बड़ा भाई कुड. कुड का मीनिंग क्या है? ओहो, कुड के तो मीनिंग भाई तीन तीन है। एक तो क्या है, पास्ट एबिलिटी भी, और पोलाइट रिक्वेस्ट भी, और पॉसिबिलिटी भी। कुड तीन तीन मीनिंग बता रहा है। ठीक है, एक क्या मीनिंग बता रहा है? पास्ट एबिलिटी। बोलते हैं ना, अब मैं तो छोटा था ना, मैं आठ आठ रोटी खा लेता था भाई, खा सकता था मैं। मैं कंटिन्यूअसली चार चार किलोमीटर भाग सकता था पहले, अभी नहीं भाग पाता हूँ, वेट ज़्यादा ही हो गया ना इसके लिए। ठीक है, ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा हो गया। ठीक है, तो फिर ये जो है ये पास्ट एबिलिटी। तो फिर ये जो है कुड, कुड क्या बताता है? Past ability. I could eat eight chapatis, I could wake up at six o'clock, मैं छः बजे उठ सकता था पहले, है ना। तो यहाँ पर क्या मीनिंग है कुड का? Past ability. पोलाइट रिक्वेस्ट भी होता है कुड के लिए, पता है आप लोगों को? Could you open the door, could you lend me five hundred rupees, could you get me glass of water. ये जो है ना, ये पोलाइट रिक्वेस्ट है। रिक्वेस्ट के भी तरीके होते हैं। एक होता है सादा रिक्वेस्ट, सिंपल रिक्वेस्ट, प्लीज बोल गया काम हो गया। ठीक है, घर में चल जाता है ऐसे दोस्तों के बीच में, घर में, फैमिली में, please Rahul give me water ना, चल जाता है घर में। ठीक है, लेकिन जब आप कहीं पर अच्छी जगह पर होंगे, फॉर्मली आपको बात करना होगा, वहाँ पर ऑफिशियल जगह पर होगे, तो वहाँ पर आप लोगों को प्लीज़ से काम नहीं चलेगा, तो आपको वहाँ पर इस्तेमाल करना पड़ेगा कुड, क्योंकि कुड जो है ना थोड़ा सा हेवी रिक्वेस्ट होता है, पोलाइट रिक्वेस्ट उसे कहते हैं। Could you get me glass of water please, could you open the door, could you open the window. तो फिर ये सब है कुड, पोलाइट रिक्वेस्ट। कुड का और एक मीनिंग क्या है? पॉसिबिलिटी। बोलते थे कि Amit could come at any moment, Amit किसी भी समय आ सकता है। ठीक है, we could win the match, हम शायद मैच जीत सकते हैं, पॉसिबिलिटी। कुड के मीनिंग ये तीनों हैं। देखो एग्जाम्पल आपके सामने है, Uncle John could swim well when he was young. यहाँ पे क्या मीनिंग है? Could, past ability. बोलो कैसे बचाना? इसका मीनिंग होता है अंकल जॉन जो है ना, जब छोटे थे तब वो अच्छे से तैर सकते थे, पास्ट में उनकी एबिलिटी बता रहा है वो। ठीक है, Could you give me a glass of water, ये पोलाइट रिक्वेस्ट है यहाँ पर, क्योंकि आप किसी को पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हो। यहाँ पे क्या है देखो, she wondered whether it could be true, वो सोचने लगे कि क्या है सच हो सकता है, पॉसिबिलिटी है ना। तो यहाँ पर कुड के तीन मीनिंग है, सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से आप उसको समझ सकते हो। अब ये आगे दोनों भाई कैन कुड भाई हो गए, अभी विल वुड ये भी दो भाई है, ठीक है। विल और वुड का मीनिंग क्या है? विल का मीनिंग होता है डिटर्मिनेशन, कंफर्म, सर्टनटी, ठीक है। ये सब जो चीजें हैं ना, ये किस में आ जाती है? विल में आ जाती है, ठीक है। ऐसा होगा, वैसा होगा, कंफर्म होगा, पता है आप लोग को, तब आप लोग वहां पर विल का मीनिंग, विल का मीनिंग है determination, threat, promise, willingness, probability, polite request, ये सारी चीजें है ये किस में आ जाती है? ये विल में आ जाती है, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखो, come what may we will stand by your side. यहां पर क्या है विल का मीनिंग? कम व्हाट मतलब क्या, चाहे जो हो सो हो, चाहे जो भी हो, हम तुम्हारे साइड से खड़े रहेंगे, ठीक है, हम तुम्हारा सपोर्ट करेंगे। मतलब यहां पर क्या आपका हो रहा है मीनिंग, यहां पर विल का डिटर्मिनेशन हो रहा है। आप कंफर्म, आपको पता है कि ऐसा होगा करके हम वैसे ही खड़े रहेंगे तुम्हारे साइड से, तुम्हारा सपोर्ट करेंगे, चाहे दुनिया यहाँ की वहां हो जाए, मेरी माँ सही थी, सही है, सही रहेगी, है ना। I will surely teach him a lesson. यहाँ पे आप थ्रेट दे रहे हो, धमकी दे रहे हो। I will not spare you Prasad, I will not spare you, तुमने मुझे धोखा दिया है ना, मैं नहीं छोड़ूंगी। I will surely teach him a lesson, मैं उसे सबक सिखाऊंगी। I will always be there with you, promise कर रहे हो, किसी को प्रॉमिस करना। I will keep my promise, I will definitely attend your wedding, आप प्रॉमिस कर रहे हो, ठीक है। तो फिर I will always be there with you. They will boast of their wealth and property. यहां पर क्या है, यहां पर आप बता रहे हो किसी का स्वभाव, ठीक है। अब ये एग्जांपल देखो अगला वाला, I think the film will be a hit. आप यहां पर संभावना बता रहे हो, चांसेस, पॉसिबिलिटी, तब यह क्या आ गया, will. Will you make me a cup of tea, यहां पर रिक्वेस्ट कर रहे हो किसी को, तो फिर यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट आ गया। I will lend you the money you need, ठीक है। यहाँ पर क्या आप विलिंग बता रहे हो किसी की इच्छा तरह कि हाँ I will lend you money, मतलब पैसा दे दूंगा तुम्हें अगर चाहिए तो, ठीक है। तो ये मीनिंग हो गया विल का यहाँ पर। They will win, यहाँ पर विल का मीनिंग क्या है, सर्टनटी है, ठीक है। यहाँ पे लिखा नहीं है, लेकिन you can add here G के में एच क्या है, सर्टनटी। He will win, यहाँ पर बोलो क्या मीनिंग है विल का, सर्टनटी, है ना। और यही बोर्ड में आता है, क्या कि विल क्या एक्सप्रेस कर रहा है, सर्टेनिटी, कंफर्म ऐसा होगा ही, ठीक है। अब ये देखो वुड, वुड का मीनिंग क्या है मालूम है? वुड का मीनिंग है past habit, wish, probability, determination, polite request, ठीक है। तो हम ये मेन ये देखेंगे मालूम है क्या, जो अपने यहाँ पर बोर्ड के एग्जाम के हिसाब से ये होता है क्या, पास्ट हैबिट, पास्ट हैबिट और पोलाइट रिक्वेस्ट, उसके ज़्यादा यूज होता है वुड का। जैसे कि बोलते हैं ना, he would rise early and do yoga daily. यहाँ पर क्या पता पता चल रहा है वुड से, पास्ट हैबिट, उसको आदत थी पहले सुबह जल्दी उठने की, वो सुबह जल्दी उठता था और योगा करता था, ठीक है। तो फिर यहाँ पर वुड का मीनिंग क्या हो रहा है, हैबिट पता चल रही है आप लोगों को उसकी, है ना। और वुड का देखो और एक मीनिंग क्या है यहाँ पर, पोलाइट रिक्वेस्ट। देखो कैसा है, would you accompany me till the hospital, क्या तुम मेरे साथ आओगे हॉस्पिटल तक के लिए। तो यहाँ पर आप किसी को पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हो ना, तो इसको देखो यहाँ पर वुड का मीनिंग वो आ रहा है, ठीक है। अब ये देखो शाल शुड का देखो क्या है, शाल शुड, शाल का मीनिंग क्या होता है, कमांड, प्रॉमिस, थ्रेट, सजेशन और परमिशन, ठीक है। You shall not leave school premises during school hours. School hours के टाइम पर जब तक स्कूल चल रहा है तब तक आप स्कूल से बाहर नहीं जा सकते। यहाँ पर क्या किया है टीचर ने, कमांड दिया है बच्चे को, तो शाल का मीनिंग यहाँ पर कमांड आ रहा है। अब ये देखो यहाँ पर शाल का प्रॉमिस भी होता है, you shall be rewarded for your bravery. अक्सर लोग कहते हैं कि शाल जो है वो यूज होता है सिर्फ आई और वी के साथ। फ्रेंड्स, शाल का जो रूल है वो क्या कहता है, shall can be used only with I and we. लेकिन अंडर सर्टन सर्कमस्टांसेस कभी कभी सिचुएशन ऐसी आती है कि जब आप लोग यहाँ पर शाल यूज कर सकते हैं किसी और के साथ में भी, आई और वी के अलावा भी। जैसे कि कब बोलेंगे, जब आपको कमांड देना होगा तब, कब बोलेंगे प्रॉमिस करना होगा तब, कब बोलेंगे जब आपको थ्रेट करना होगा तब। क्या, Manish shall get the punishment, Arjun shall get the punishment. Confirm आप बोलना है आपको थोड़ा सा धमकी देते हुए, तब आपको वहां पर शाल आप बोल सकते हो, चलता है, ठीक है। बोलते ना किसी को पता है कि बेटा तुम्हारे साथ में नाइंसाफी हुई है, तुम्हें तुम्हारा इनाम मिलेगा, you shall get your reward. अब यहाँ के साथ में शाल यू के साथ में आया हुआ है, क्यों आया है, क्योंकि आपको डिटर्मिनेशन पता है आपको कंफर्म कि वो होगा ही, तब आपको क्या बोलना है वहां पर, shall. You shall pay for your misdeed, तुम्हें तुम्हारी गलती के लिए तुम्हें सजा भुगतनी ही पड़ेगी। यहाँ पे अपने थ्रेट उसको धमकी दिया आपके सामने वाले को, ठीक है। Shall we go for picnic tomorrow, क्या हम कल पिकनिक ले जाएंगे, आपने किसी को सजेशन दिया किसी को यहाँ पर, ठीक है। Shall I open the window, आप परमिशन मांग रहे हो किसी से, है ना, ठीक है। तो शाल का मीनिंग ये है। शुड का मीनिंग देखो क्या होता है, duty, duty, obligation, possibility, supposition, probability और सजेशन, ठीक है। एडवाइस, सजेशन मतलब आप इसे क्या कह सकते हो, you can say it एडवाइस, ठीक है, एडवाइस भी होता है उसका मीनिंग, सजेशन मतलब एडवाइस ही हो गया ना, तो याद रखो। ओके, तो you should always pay taxes on time, तुम्हें हमेशा टैक्सेस टाइम पर भरने पड़ेंगे। एक्चुअली ऑब्लिगेशन के लिए मस्ट होता है, बट समझने के लिए आप इसको शुड भी लगाओगे फिर भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, क्योंकि आपका ड्यूटी है ना, इसके लिए ड्यूटी वाला ये ऑब्लिगेशन आ गया। कौन सा ऑब्लिगेशन आ गया ये? ड्यूटी वाला, ठीक है। They should be back home from the movie by now. आपको चांसेस पता है, उनके घर पे आने की पॉसिबिलिटी पता है कि वो लोग घर पे इस टाइम तक आ जाएंगे, अब तक तो आ जाने चाहिए, उनको अब तक आ जाना चाहिए था। तो फिर क्या हो गया? पॉसिबिलिटी। यहाँ पे देखो क्या है, संभावना आ गया। The work should be completed by everyone, ठीक है, कि सबसे सब लोगों ने एक साथ मिलकर काम करना चाहिए। अब देखो मे माइट क्या है, मे का मीनिंग क्या होता है? Polite request, possibility, wish, permission. देखो मे के मीनिंग ये होते हैं क्या? पोलाइट रिक्वेस्ट, पॉसिबिलिटी, विश और परमिशन। आपको किसी को पोलाइट रिक्वेस्ट करना है, मैं मैं ask your personal question sir, ऐसा, तो फिर आप वहाँ पर मे यूज कर, यूज कर सकते हो। फिर देखो क्या है, पॉसिबिलिटी है, इट मे रेन टुडे, है ना, वी मे गेट लेट, शायद हमें देरी हो सकती है। विश बोलते ना, may God bless you, may you live long, किसी का आप विश करते हो, मे यू सक्सीड, वैसा। फिर बाद में क्या है, permission, may I go sir, may come in teacher, बोलते ना ऐसा, may I come, I am sorry, may I go sir, may I come in teacher, ऐसे बोलते ना वो, ठीक है, ये वाला। ओके, तो friends, may I use your phone to make a call, यहाँ पर पोलाइट रिक्वेस्ट आ रहा है, मे का मीनिंग। ये देखो क्या है, it may rain any time during the day, possibility है, कभी भी बारिश हो सकती है, चांसेस है। तो यहाँ पे मे का मीनिंग क्या आ रहा है, पॉसिबिलिटी। विश के लिए भी मे यूज करते हैं लोग, जैसे कि मे गॉड ब्लेस यू, किसी के विश मांग रहे हो आप किसी के लिए। परमिशन के लिए होता है ना, you may go out to play, may I go out to play, permission मांग रहे हो, परमिशन दे रहे हो, है ना। माइट क्या बताता है, permission and possibility, less possibility. Actually might क्या बताता है, less possibility, I would mention less, ठीक है, शायद ही, तब बोलेंगे माइट। ओके, चलो, you might be lucky to win the prize, तुम तकदीर वाले हो सकते हो प्राइज जीतने के लिए, क्या भरोसा, पॉसिबिलिटी। अब माइट का मीनिंग क्या है, might I be excuse sir, permission मांग रहे हो आप किसी को, ठीक है, इतना रेयरली बोलते, इतना जल्दी बोलता नहीं सेंटेंस ये, इस तरह से परमिशन वाला माइट, परमिशन वाले के लिए सिर्फ मे यूज करते हैं, मे और कैन. मैंने इतना कोई देखा नहीं कोई भी शेक्सपियर की डायरेक्ट वो माइट वाला परमिशन मांगे, ठीक है, बट नॉलेज के लिए याद रखो, ये करेक्ट है ग्रामेटिकली, लेकिन इतना कोई ज़्यादा फॉलो करता नहीं उसे। ओके, मस्ट, ओहो ये आ गया बोर्ड वालों का फेवरेट मस्ट। पता नहीं क्या बोर्ड वालों को प्यार है इसके ऊपर। अक्सर ज़्यादा करके कोई भी एग्जाम वाले, कॉलेज वाले, स्कूल वाले, बोर्ड वाले, वो लोग मस्ट को बहुत लाइक करते हैं। They use, they always ask at least a single question based on must. पता नहीं क्या है।
अब मस्ट का देखो क्या मीनिंग है, एक ही मीनिंग है, क्या है? Obligation, compulsion, determination, chances. Confirm पता है तब आप लोगों को बोलना है मस्ट, ठीक है। अब ये देखो ना, you must tell the truth, compulsion है, ऑब्लिगेशन है। You must pay the taxes, ये सब क्या है, एक ही, जैसे इस पर जरूरत, दोनों की जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। सबका मीनिंग मस्ट का क्या है, कंपल्शन, होगा ही, ऐसा होना ही चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों को मस्ट यूज करना है, रोल पूछते ही है मस्ट का, ठीक है। अब ये देखो एक्चुअली यहाँ पे लिखा है ना, अब ये देखो क्या सेंटेंस देखो क्या ई वाला थोड़ा सा एक्स्ट्रा सेंटेंस है, एक्सेप्शनल प्रोबेबिलिटी देखो क्या लिखा हुआ है, I think he must be a nice film, it must be a nice film, ठीक है। तो फिर यहाँ पर क्या हो रहा है, आपको यहाँ पर कंफर्म आप बताना था आप लोगों को, लेकिन आप सोच रहे हो ना, तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आप यहाँ पर प्रोबेबिलिटी, ठीक है। चलो आगे, ऑट टू, शुड का भाई ऑट टू, अक्सर बच्चे बोलते हैं शुड, शुड का मीनिंग होता है ऑट टू, ऑट टू का मीनिंग होता है शुड। आप दोनों को भी दो सेम यूज कर सकते हो, थोड़ा डिफरेंस है उसके अंदर बट चलता है। ऑट टू, ऑट टू का मीनिंग क्या है, duty, advice, necessity, moral obligation, ठीक है। जैसे होता है ना कुछ चीज़ ऐसी होती है कि, कि आ, समाज के दृष्टि से, इंसानियत के नाते हम लोगों को फॉलो करनी पड़ती है, जैसे कि हमें बड़ों का सम्मान करना पड़ता है, करना पड़ेगा, हमें बच्चों ने बड़ों का, अपने माँ बाप को संभालना चाहिए, ठीक है, हमें स्त्रियों का सम्मान करना चाहिए। तो ये जो चीज़ें जो है ना, ये है मॉरल ऑब्लिगेशन चीज़ें है ये, तो हम लोगों को उसको फॉलो करने के लिए करना पड़ता है, सेंटेंस के लिए यूज़ करना पड़ेगा हम लोग को ought to. You ought to discipline your life, you ought to love your family, you ought to excel in exams for this scholarship, ठीक है। नीड का मीनिंग क्या है, यूजुअली कहीं पूछा नहीं इसको, तो बस देख लो सिर्फ। Need expresses necessity, they need to reach by six o'clock. Dare का देखो, कले करेज इससे मालूम पड़ता है, चैलेंज मालूम पड़ता है, I dare you to do it, she dare not speak a word. Use to का मीनिंग वुड के जैसा ही, ये यूज टू जो है ना जुड़वा समझो इसको, इसका और यूज टू का मीनिंग सेम ही है। बोलो क्या, past habit. Okay, I use to write novels, मैं नॉवेल्स लिखा करता था। She use to have a lot of tea, वो बहुत चाय पिया करती थी, ठीक है, पास्ट हैबिट है ये। प्राइमरी ऑक्सिलरीज दिया है मैंने यहाँ पर, ओके। अब ये देखो थोड़ा सा प्रैक्टिस के लिए आप लोगों को क्वेश्चंस कैसे आएंगे, तो देखो क्वेश्चन ऐसे आएंगे आप लोग को। लास्ट अभी सेशन ये है ये इसका, ओके। अब हम देखेंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आप लोगों को आएंगे। ये तो आप लोगों को नॉलेज के लिए था आप लोगों को, ताकि कोई पूछे तो पता होना चाहिए इसका मीनिंग क्या है, क्या है, कहाँ पर भी अपने भलता यूज मत करो, मीनिंग के हिसाब से यूज करो तो अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। अब ये देखो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएंगे आप लोगों को। Deficiencies can be corrected when all the, यहाँ पे ना द आना चाहिए एक्चुअली, बाय मिस्टेक यहाँ पर वो टायर छप गया है, it should be tyre type हो गया, it should be the, ठीक है, यहाँ भी द बाय मिस्टेक, ओके, तो deficiencies can be corrected when all the nutrients are supplied. ये सेंटेंस है, उन्होंने कहा है यहां पर use modal auxiliary showing certainty, इसमें वो वाला ऑक्सिलरी यूज करो जो सर्टनटी बताता है। तो सर्टनटी वाला हमारे पास में क्या है? Will. Certainty वाला कौन सा है? विल। तो हम लोग यहां पे क्या लगाएंगे? डेफिशिएंसीज will be corrected. बस यहां पर कैन हट गया और क्या आ गया? Will. Okay, certainty वाला विल, क्योंकि कैन जो है ना ये तो भाई बताता है एबिलिटी, और हम लोग को तो यहाँ पे सर्टनटी वाला उन्होंने बताने के लिए, यूज करने के लिए बोला हुआ है, तो हमने यहाँ पे क्या यूज कर दिया? विल। ठीक है, अब अभी एग्जांपल देखो अगला वाला, a skillful advertiser may be able to create a monopoly. ठीक है, यहाँ पर देखो आपको सर्टेनिटी वाला, एबिलिटी वाला यूज करना है, तो एबिलिटी के लिए कौन सा होता है बोलो? एबिलिटी के वाला होता है यहाँ पर कैन। तो फिर कैन जब आप यूज करते हो एबिलिटी के लिए तो कैन है, है ना, यहाँ पे एबिलिटी है, तो आप यहां से आप लोग यहां से ना ये हटा दोगे, मे बी एबल टू। बोलो क्यों? क्योंकि सब का मीनिंग वही होता है, बी एबल टू का मीनिंग can है, और मे तो आप हटा दोगे वैसे भी। ठीक है, तो फिर क्या बनेगा answer? A skillful advertiser can create a monopoly. ठीक है, ये पूरा आप हटा देंगे यहां से। हाँ चलो, एबिलिटी वाला कैन आपने यूज कर दिया यहां पर, a skillful advertiser can create a monopoly. ठीक है, अब देखो क्या है यहां पर, they may again be free, वो लोग शायद वापस से फ्री हो जाएंगे। ठीक है, अब यहां पर क्या है, मोर डेफिनेट वाला यूज करना आप लोग को, तो मोर डेफिनेट मतलब सर्टन होने ही वाला है, कंफर्म पता है आप लोग को, तो क्या यूज आ गया यहां पर? विल. ठीक है, मोर डेफिनेट वाला कौन सा है? विल, तो आप विल लिखेंगे। अब ये देखो एग्जाम्पल अगला वाला, wind and sun may dry out thy surface. यहाँ पे देखो क्या यूज करना आप लोग को, सर्टेनिटी वाला यूज करना है, तो वो सर्टेनिटी वाला बोलो कौन सा सर्टेनिटी वाला कौन सा है? सर्टेनिटी वाला विल है, तो फिर देखो यहां पर आएगा will, wind and sun will dry out the surface. ठीक है, अब ये देखो, the Taj will be wash clean with salt free water. Obligation वाला यूज करो, तो ऑब्लिगेशन वाला कौन सा है? ऑब्लिगेशन वाला कौन सा है? ऑब्लिगेशन वाला है मस्ट, है ना, तो फिर मस्ट क्या आ गया यहां पर? मस्ट, will हट गया और मस्ट आ गया, है ना। ये याद ही रखो, ऑब्लिगेशन वाला कौन सा है? मस्ट, सर्टेनिटी वाला will, advice वाला शुड, और ये उनका हमेशा ही रहता है, और एबिलिटी वाला can.
अब ये देखो क्या इन्होंने कहा यहाँ पर सर्टेनिटी वाला यूज करना है। सर्टेनिटी वाला कौन सा है? विल। अपने यहाँ से शुड रिमूव कर देंगे आप यहाँ पर और विल लगा देंगे। Young people should be considered for employment, young people will be considered for employment. Certainty वाला विल आ गया यहाँ पर, है ना। ये एग्जाम्पल देखो, they should be marked out from their youth for the employment of an active type. इसमें आप लोगों को कौन सा वाला यूज करना है? ऑब्लिगेशन वाला आपको यूज करना है। ऑब्लिगेशन वाला कौन सा है? मस्ट। मस्ट आ गया यहाँ पर, शुड हट गया, मस्ट आ गया, क्योंकि शुड का मीनिंग क्या है? एडवाइस। ठीक है, शुड का मीनिंग एडवाइस, मस्ट का मीनिंग ऑब्लिगेशन, कैन का मीनिंग एबिलिटी, विल का मीनिंग सर्टेनिटी। चारों ही पूछते हैं ज्यादा करके वो लोग, चार ही यूजुअली तो चार ही पूछते हैं। ठीक है, the remaining journey has to be undertaken on foot. Obligatory वाला बनाओ इसको, मतलब कौन सा? वही मस्ट, हैज टू बी हट गया और क्या आ गया देखो, मस्ट आ जाएगा यहाँ पे सेंटेंस में। The remaining journey has to be undertaken on foot, तो फिर यहाँ पर हैज टू हट जाएगा और वहां पर क्या आएगा? मस्ट आएगा, क्योंकि कंपलसरी है ना, तो मस्ट आ गया, ऑब्लिगेटरी, कंपल्शन, नेसेसिटी, है ना। अभी एग्जांपल देखो, you could pay eight times the going rate for a lightning call. ठीक है, अब यहाँ पर कंपल्शन वाला आपको यूज करना है, तो कंपल्शन वाला कौन सा है? वही मस्ट। देखो यहाँ पर मस्ट आ गया, आ गया ना, कुड हट गया। हम्म, ठीक है, ये चार ही याद रखो, चार ही बोर्ड को अच्छा लगते हैं। कौन से वाले? Must, obligation, compulsion, will, certainty, can, ability, should, advice. चार, चारों पर ही क्वेश्चन आते हैं आप लोग एग्जाम में। देखो कंपल्शन वाला आ गया मस्ट, कंपल्शन वाला मस्ट, है ना, सर्टेनिटी वाला विल, है ना। Okay, so this is how आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, आप लोग को उसको फॉलो करना है। उसको first of all you must keep in mind कि आप लोगों को सक्सेस पाने के लिए हार्डवर्क चाहिए और हार्डवर्क दिखाना पड़ेगा आप लोग के सारे रूल्स लर्न करके, लिटरली लर्न करो। और इसमें तो बताओ आप लोग के मॉडल में ये चार ही मेन पढ़ के जाओ। कौन सा वाला? मस्ट, विल, कैन और शुड. मस्ट का मीनिंग क्या है? रिपीट करो, मस्ट का मीनिंग क्या है? ऑब्लिगेशन, कंपल्शन। विल का मीनिंग क्या है? सर्टनटी। कैन का मीनिंग क्या है? एबिलिटी। और शुड का मीनिंग क्या है? एडवाइस। ठीक है, बाकी का तो आप लोग को पीडीएफ भेजा है मैंने, पीडीएफ आप लोगों को करेक्टेड करके थोड़ा सा मिल जाएगा, थोड़ा करेक्शन करेंगे हम लोग, and then I will send the PDF. Okay, देखो ये जो मीनिंग्स है ना, ये सब फॉलो करो अच्छे से मीनिंग सबके, ये उनका यहाँ पर रिलेट करता हूँ। ठीक है, इस पर क्वेश्चन आता है एबिलिटी, फिर शुड पे क्वेश्चन आता है एडवाइस, ये इस पर क्वेश्चन आता है। फिर बाद में विल पर आता है सर्टेनिटी, Okay, फिर वुड याद रखो, वुड पास्ट हैबिट है, वुड क्या है? पास्ट हैबिट, याद रखो आप लोग के लिए, ठीक है, इट इज याद रखो। और मस्ट, ओ हो हो, मस्ट, कंपल्शन, ऑब्लिगेशन, ठीक है, ये चीज याद रखो, मस्ट का ये है, याद रहेगा। ये पांचों को ज्यादा फॉलो करो, इसी पर क्वेश्चन आते हैं। वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। कैन का मीनिंग एबिलिटी, शुड का मीनिंग एडवाइस, विल का मीनिंग सर्टेनिटी, वुड का मीनिंग पास्ट हैबिट और मस्ट का मीनिंग कंपल्शन, ऑब्लिगेशन, बस और कुछ नहीं, ठीक है, टेंशन खत्म। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। देखते रहिए, कमेंट करते रहिए, positive comment. Thank you so much, bye, take care, all the best.